आप देख रहे हैं चैनल अमीन इंफो डेली उनिवरस्टी के रेगुलर कॉलेजिस के पीजी के एड्मिशन करेंटली चल रहे हैं और दो लिस्ट अभी डिक्लियर हो गई हैं हो सकता है जिस टाइम पर आप ये वीडियो देख रहे हो थार्ड लाउन का रिजल्ट भी आ गया हो अब आज की इस वीडियो में हम देखेंगे पीजी में एड्मिशन जब कंफर्म हो जाता है आपका आउनलाइन मोड में उसके बाद आगे का क्या प्रोसेस है आपके फिजि के अकैडमिक केलिंडर में उस अकैडमिक कलिंडर के अकॉडिंग जो पोस्ट गेजुएट प्रोग्राम है इनकी जो क्लासिज हैं वो 1 अगस्ट 2024 से स्टार्ट होंगी यानि कि PG एड्मिशन का जो नया सेशन है वो 1 अगस्ट 2024 से शुरू होगा तो यह जो एक अगस्ट की देट है यही डेट आप लोगों के लिए बहुत दगा इंपोर्टेंट है आप सभी लोगों से जिसने PG में एड्मिशन लिया है हाद जोड़कर विंती है कि इस पर्टिकुलर डेट पर जो भी आपके प्रोग्राम्स होंगे औरेंटेशन प्रोग्राम्स जो भी फिजिकल होगा जो भी सारी चीज़े होंगी इसे प्लीज जरूर से अटेंड कीजिएगा यहां पर मैं एक इन्फरमेशन और देदूं कुछ डिपार्टमेंट ऐसे हो सकते हैं जो एक अगस्त को औरेंटेशन ना रखें थोड़ा सा डेट तीन चार दिन आगे हो सकती है पीछे तो इसली नहीं होगी एक अतिस जुलाई या तीस जुलाई एक अगस्त है उसके बाद की डेट पर कुछ-कुछ डिपार्टमेंट हैं जो औरेंटेशन रख सकते हैं तो इसमें आपको टेंस नहीं होना कि सर एक अगस्त की डेट है और हमें तो अभी तक इन्फरमेशन भी नही तो यह जो इन्फरमेशन है यह आपको मिलेगी आपकी डिपार्टमेंट की वेबसाइट पर या फिर आपने अगर एंसी वेब में एडमिशन लिया है तो एंसी वेब की वेबसाइट पर कुछ कोर्स ऐसे हैं डेली उनिवस्टी में जो बहुत सारे अलग-अलग कॉलेजिस में ओफर कियाता है पीजी लेवल के उनकी क्लासिस डिपार्टमेंट में लगती है जो नौर्थ केमपस के कॉलेजिस हैं उनकी क्लासिस नौर्थ डिपार्टमेंट में लगेंगी और जो साउथ केमपस में उनकी क्लासिस साउथ डिपार्टमेंट में लगेंगी जो South Campus वाले होंगे, उनकी South Department Political Science में Classes लगेंगी, एक्चुल जो College है, वहाँ Classes नहीं लगती, इस चीज़ को ध्यान में रखेंगें, और जो Document Verification है, वो भी आपका उसी respective Department में ही होगा, अब Lastly, इसकी Information आपको कहां से मिलेगी, कैसे मिलेगी, देखें, आप 20 से 25 जुलाई के बाद, जो अलग-अलग Department है, उनकी Website जरूर से चेक करते रहे हैं, आप क्या करोगा, for example, आपका History Department है, आप Google पर सिंपली सर्च करो, Department of History Delhi University, आप ये सर्च करोगे, तो Department of History के Official Website का लिंक आजाएगा, वहाँ लिंक पर जाएए, वहाँ के सेक्शन में, सर्कुलर के सेक्शन में जाएए, आपको वहाँ जानकारी मिलेगी, ति हिस्ट्री Department का जो भी सारी चीज़े हैं, औरियन्टेशन हो गया, या फिजिकल डॉक्रिमेंट वेरिफिकेशन हो गया, ये किस दिन होगा, similarly, अगर आपका अगर आपका बीएड में एड्मिशन हुआ है, फैकल्टी ऑफ एजूकेशन की सारी मिलेगी, ऐसी तरीक से लाइब्रेरी कोर्स में एड्मिशन हो अगर आपको जानकारी मिलेगी और NCWeb में admission हुआ है तो NCWeb की website पर जानकारी मिलेगी कुछ बच्चे पूछ रहे थे कि सर NCWeb में कोई का कोई college अलोट नहीं हुआ नहीं, NCWeb PG level पर कोई specific college अलोट नहीं होता NCWeb के tutorial building है North Campus में यह वही पर उसकी classes लगती है ठीक है, और again कब लगेंगी, orientation कब होगा उसकी जानकारी NCWeb अपनी website के उपर डालेगा अब यहाँ पर बात आती है, documents कौन कौन से आपको ready रखने चाहिए जो documents आपने online upload करे थे, यह आपको बहुत अच्छे से पता है आपने कौन कौन से document online upload करे थे, वो सारे documents आपको चाहिए होंगे I think this is enough और यहाँ पर एक और चीज में clear कर दूँ जैसे as of now जब मैं वीडियो record कर रहा हूँ अभी Delhi University के final semester के result नहीं आये है तो let's suppose कि orientation चुरू हो गया और आपके final semester के result नहीं आते तो यह बात आपके department को भी बहुत अच्छे से पताएगी यहादी इस बच्चे का final semester के result नहीं आया तो verification की time पर हम इससे final semester की mark sheet नहीं मांग सकते या फिर अगर final semester का result दो से तीन दिन पहले ही आया हो तो verification के time पर हम इससे mark sheet तो मांग सकते हैं लेकिन इससे provisional certificate नहीं मांग सकते तो इस चीस को आप अपने mind में pressure लेकर मच चलना कि यार हमें तो हमारा तो अभी result ही नहीं आया verification की time पर हम क्या दिखाएंगे हमारा admission confirm हो चुका है फीज बर्दी इस तरह का बोच अपने दिमाग में लेकर मच चलिएगा जो भी जिस भी डेट तक आपका जो भी result आया हुआ है उस particular semester तक की जो भी mark sheet है वो आप लोग दिखा हो गए और आपका graduation अगर किसी दूसरी university का है तो obviously आपको कुस ना कुछ तो relaxation दिया जाएगा जब result आजाएगा अपने document आप लोग वहाँ पर submit करने जा सकते हो और यह सारी चीज़े हैं और ऐसा बिल्कुल possible है हो सकते हैं document verification के लिए वो time ज्यादा देते हैं एक या दो या तीन अगस को orientation ज़रूर से start करते हैं